Hello friends, MCQ में आज हम 4th lecture कर रहे हैं, 4th class, 100 number question तक हम ने कर लिया था, right, अच्छा, अब आये हैं आप 101, question number 101, ये question, इस question को most important mark कर लिजेगा, most important में आएगा, reason सुनिए, इस question में ये important क्यों है, reason सुनिए, Mr. Raj, उम्र 62, यहां पर आपसे वो tax liability पोच रहे हैं, और initiate किया है question Mr. Raj, उम्र 62, तो आप सबसे पहले आपके मन में क्या आ जाएगा कि एक individual है, 62 year old है, देखे, मैं एक general sense ले रहा हूँ कि ऐसा general student के मन में आएगा, आपके मन में शायद ना आए, अब आगे लिखा हुआ है कि ये H.E.F. के करता है, और ये textile कोई trading, textile trading का काम H.E.F. कर रहा है, total income H.E.F. की दी हुई है, 3,4,000, अब अगर बच्चा इसे जल्दी बाजी में पढ़ेगा, एक्जाम में, तो 62 year old individual, 3,40,000, तो वो ये टिक करना पसंद करेगा, क्योंकि रिबेट मिल जाएगा 87A का, लेकिन ये देखें, आप tax liability H.E.F. की पूछी जा रही है, इसलिए मैं कहरा हूँ, question को, M.C.Q. को, exam में एक बार नहीं, दो दफ़ा जरूर पढ़ें, यहां देखें क्या गडबड हो रहा है, यह achieve की tax liability माँग रहा है, और achieve की tax liability, वैसे ये question इन्होंने गलत draft किया है, यहां पर answer कुछ और आएगा, गलत नहीं है, मैंने आपको पहले 4680, कोई सा भी ठीक कर सकते हैं, वैसे exam में उन्होंने यह वाला ठीक क्या होगा, यह वाला, जो भी ठीक करना है, 4680, और यह answer अब मेरा A सही हो जाएगा, reason क्या है, reason है, 3,40,000, मैंने calculate कर लिया, 3,40,000, minus 2,500, बताइए, 62-year-old individual की maximum exemption limit है, 3,500, लेकिन यह achieve के लिए पूछा जा रहा है, जिसकी limit धाई लाख रुपे होगी, तो धाई लाख माइनस करके जो बचेगा, उसमें 5% आप calculate करें, 4,500, 4,500 में 4% calculate करेंगे, 4% health education, तो 4680 आएगा, point number A, correct answer, ठीक है, यहां गलती एक और हो सकती है, क्या हम 87 A का rebate, H, U, F को देते हैं, answer हैं, नहीं देत हैं, HF को rebate 87 A का नहीं मिलता, rebate सिर्फ individual resident को मिलता है, next लेते हैं, interest on post office, saving account, इस पर exemption होती है, आप जानते होंगे, इस पर exemption होती है, section 10, 15 में, IFOS में मैंने कराया हुआ है, 10, 15 में, but यह joint account है, तो joint account पे 3500 रुपे, single अगर आपने account खुलवा रखा है, तो 3500, और अगर joint account खुलवा रखा है, post office saving में, तो 7000 रुपे की छूट मिलती है, तो यहाँ पर answer आएगा, 7000 रुपे, 103 number question, यह कहते हैं, यह आप ITR वाले chapter में जाओगे, तो ITR वाले chapter से, MCQ पूछा जाएगा, ITR वाले में, जब आप PEN पढ़ रहे हैं, 139 A PEN, PEN में आपने कुछ रूल भी पढ़े होंगे, जिसमें बताया गया है, कि अगर कहां कहां किस किस transaction में PEN कोट करना mandatory है, उसमें लिखा हुआ है, कि अगर आप saving account में, पैसा जमा कराते हैं, 50,000 या उससे जादा, तो आपको PEN क करना पड़ेगा, ये बहुत common है, आप सब भी जानते होंगे, ये question पीछे से उठाया हुआ है, तो exam में जब ये वाला 104 number question आएगा, तो वो 2019-20 करके आएगा आएगा आपके exam में, कुछ भी हो, हम discussion कर सकते हैं, अगर 17-18 ही पूछा जा रहा है, financial year 17-18, तो financial year 17-18 को आप क्या बहुत simple तरीके से नहीं दिया हुआ, देरह देखना, क्या ये previous year है for ay 17-18, नहीं, ay 18-19 अगर यहां होता, तो ये answer सही होता, ये assessment year 17-18, for py 17-18, नहीं, ये भी गलत हो गया, पहला number देखिए, assessment year for 16-17, ये तो बात समझा रही है, assessment year for previous year 16-17, भाई, assessment year 16-17 के लिए, and previous year for 17-18, assessment year 17-18, यहां देखिए, previous year for ay 17-18, नहीं, previous year for ay 18-19, तो ये वाला answer आपका, भी सही आ रहा है, ठीक, for the purpose of, 105 देखिएगा, for the purpose of levy tax on income other than agriculture income, union list हमारा 82 number है, यह आपको याद करके चलना पड़ेगा, 92C service tax के लिए हुआ करता था, यह सब ignore करें, आप income tax के लिए, union list है, 82, यह आपको याद रखना चाहिए, MCQ में यह आप important बन जाता है, following is not the head of income, यह question क्यों आया था, इसका मैं थोड़ा सा background, आपको history समझाता हूँ, यह question इसलिए आया था, क्योंकि एक जमाने में, यह वाला भी head हुआ करता था, जैसे अभी five heads आप पढ़ते हैं न, वो एक जमाने में, यह भी एक head हुआ करता था, income from interest on security, बट ऐसा कोई head हम अब नहीं जानते, हम तो five heads जानते हैं, उसमें यह नहीं आता, तो यह आपका correct answer बनेगा, कि यह head में नहीं आता, 107 number question कहता है, अगर total income है person की, 267888.34, तो उसे round off कैसे करेंगे आप, round off करने के लिए, आप last वाले digit को round off करेंगे, अगर 85 और more है तो 90, 85 से कम है, तो 80, तो यहां क्या आएगा, 90, यह B आपका correct answer आ जाएगा, ठीक है जी, 108 number, income tax क्या है, वो direct tax है, यह भी correct कर लिया होगा, आपने, आपने तो कर भी रखा होगा question, हो if it's set to be resident in India, if control and management of its affair wholly और partly situated in India, C हमारा सही है, individual is set to be resident in India, individual के लिए तो 182 days वाला भी है, और 365 और 60 days वाला भी है, लेकिन यहां पर आप देखें, तो 60 days और 365 वाली बात नहीं लिखी गई है, 30 days लिखा गया है, वो तो नहीं चलेगा, पिता माता अगर resident होंगे, Indian citizen होंगे, वो भी गलत है, मकान इंडिया में होगा, यह भी गलत है, तो आप यह सब गलत चीज़ हटाएंगे, तो एक option आपके पास मचेगा, 182 days और more, Indian citizen अगर इंडिया छोड़ कर जाता है, जौब के लिए, तो वो resident कब कहलाएगा, Indian citizen जब इंडिया छोड़ कर जौब के लिए जाता है, तो वो special person बन जाता है, जिसके लिए सिर्फ 182 days, सिर्फ 182 days का clause applicable होता है, और correct answer आपका आएगा, बी, individual, ये भी important mark कीजएगा, अच्छा question है, individual, foreign citizen है, foreign national है, वो इंडिया आ रहा है, पहली दफा, दोस्त, जब ये पहली दफा आ रहा है, तो आज तक back, जो भी उसके previous year के back में होगा, वो 000 days होगा, during the year 1718, ये question 17-18 के लिए है, कोई बात नहीं, 17-18 में ये आ रहा है, एक जनवरी 18, आप जरा बताइए, 17-18 का question अगर ये है, जो कि आपके exam में 19-20 बनेगा, 17-18 का question है, तो ये यहां आ रहा है, यहां आके वो 200 दिन रह रहा है, लेकिन मेरे भाई, हमारे relevant previous year में तो वो, जनवरी, फेबरी और मार्च, तीन महीने रहा, जनवरी का 31st लगा लो, 31, फेबरी क 28 और मार्च का 31, अगर आप तीनों को जोड़ ले तो 90 दिन होता है, 90 दिन से तो ये resident नहीं बन पाएगा, तो answer है non resident, और ये पहली दफाए आए, पहले की कोई detail नहीं है, अगर पहले की detail होती, 365 भी match कर जाता, तो ये फिर resident बन सकता था, okay, 113, falling income of resident and ordinary resident is taxable in India, बिटा, OR के लिए, global income taxable होती है, पहला वाला देखें, taxable होगी, दूसरा वाला देखें, taxable और तीसरा भी taxable, तो answer है, all of above, which of the following is agriculture income, कौन से agriculture income है, जरा इसके मैं background में ले चलता हूँ, आपने अगर attempt किया होगा, तो यहां आपका answer गलत आ गया होगा, या आप confused हो गया होगे, कि ये क्य question है, मैं समझाता हूँ, इसका background, दरसल ये एक case law पर आधारित है, और ये case law final में आना चाहिए, इन्होंने इसे intermediate के course में डाल दिया, डाल दिया, इसलिए मैं discuss कर रहा हूँ, वैसे ये discussion कहा होना चाहिए, final में, final में तो इसका discussion होता है, सुनना, कहानी समझना, आप जानते हो कि individual के पास अगर agriculture income है, तो ये income exempt तो होगा, लेकिन क्या ये जोड दिया जाता है total income में for enhancing slab rate, do you know about that, येस, आप जानते हैं कि agriculture income exempt होते हुए भी total income में शामिल किया जाता है, for enhancement of slab rate, इसे कहते हैं integration, integration के concept को, integration के concept को, तोड़ने के लिए, nullify करने के लिए, दो लोग मिल गए, दोनों के पास huge agriculture income था, जो इस इनकी total income में अगर जुड जाए, तो इनका slab rate 30% आ रहा था, enhance हो रहा था, ये दोनों वेक्तियों ने जोड़कर अपने आपको एक partnership form बना लिया, ये कहानी है बहुत पुरानी, partnership form बना लिया, और अपने agriculture activity को divert कर दिया, partnership form में, इसका मतलब ये हुआ कि partnership form agriculture activity करने लगी, इन दोनों के खेत, as a capital इन्हों ने introduce कर दिया, और अपनी पूरी agriculture activity जो पहले कर रहे थे, वैसे ही करते रहे, बट अब वो on paper partnership form कर रहा है, और जो भी अलाब होता था, ये partnership form से, इसके हिस्सा, इसका share ये ले ले लेते थे, अलाब का हिस्सा ले ले लेते थे, share ले ले लेते थे, अब क्या हुआ, ये जो share ये ले रहे हैं, ये exempt from tax है, जरा सोचिए, agriculture income 10-1 में exempt है, चानते हैं आप, और share of profit from partnership form by partner, is exempt under section 10-2A, वो 10-2A में exempt है, कहने का मतलब, पहले इनके पास agriculture income direct, इनके हाथ में आ रहा था, वो 10-1 में exempt है, अब यही agriculture activity, partnership form कर रहा है, और form से, फिर अब इनको हिस्सा मिल रहा है, वो भी exempt है 10-2A में, फरक्या हुआ, integration का, अब integration का, नहीं हो रहा, जब ऐसी परिस्थिती को income tax officer ने देखा, तो उसने कहा कि यह मामला गडबल है, और यह लडाई जगड़ा court तक पहुँचा, court ने कहा, सुनिए का आप court की बात, इन्होंने question ठीक से नहीं बनाया है, अगर यह question और ठीक से बनता, तो इसमें एक point और जोड़ना चाहिए था, वो मैं जोड़के बताता हो, court ने कहा, कि अगर यह partnership firm, only or substantially agriculture activity में engaged है, मतलब partnership firm का का काम ही सिर्फ agriculture का है, mainly, तो यह माना जाएगा कि यह firm, firm नहीं, बलकि इन दोनों ने अपने slab rate enhancement को रोकने के लिए बनाया है, और ऐसे में, अब यह जो इनको यहां से हिस्सा मिल रहा है, share of profit in partnership firm, that will be deemed as agriculture income, यह याद रहे, सिर्फ firm के case में है, judgment सिर्फ firm के लिए आया है, अगर यह company बना कर करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि company और shareholder, अलग-अलग अस्तित्व रखते हैं, यह आप भी जानते हो, इसलिए अगर यह company बना कर करेंगे, तो ऐसा नहीं हो यह तब हो रहा है, जब partnership firm बन रहा है, तो इसलिए अब चुकी यह discussion कर लिया हम लोगों ने, इसलिए आप याद रखिएगा कि partnership firm अगर mainly agriculture में engaged है, तो जो share of profit मिले का partner को वो agriculture माना जाएगा, अब अगर आगे question ऐसा आ जाए कि firm, tea, rubber और coffee के growing and manufacturing में engaged है, तो जिस तरह से आप 60-40 करते थे, वो अब 60-40, individual जो partner है, उनके हाथ में होगा, जो share of profit मिल रहा है, जो share of profit will be deemed as agriculture income, ठीक है, कभी हो सकता है, जरूरत आ सकती है, तो यहाँ पर point number B आपको बहुत परिशान कर रहा होगा, यह question, मैंने तो कहा था ना, कि भाई, मैं करा रहा हूँ, लेकिन आगे attempt करना है, आपने किया भी होगा, तो यहाँ आप फसे होंगे मुझे लगता है, अच्छा एक बात और अभी discuss कर देता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं कितना कर पाता हूँ, लेड़ सो तक तो कराई दूँगा, इसके आगे यह questions आप करें खुद से, कोई भी question अगर आपको ल नमबर है 981 वाला, 981 वाला जो नमबर है उस पर WhatsApp कर दीजेगा, इससर यह question है, इसका answer हमारे लिए doubtful है, मैं आपको WhatsApp में अपना नाम, अपना शहर, थोड़ा सा briefing कर दीजेगा अपने बारे में, नाम और शहर काफी रहेगा, और आप मुझे WhatsApp कर देंगे, तो यह WhatsApp, official WhatsApp है, य और मैं फिर इस पर reply कर दूँगा, वो आपको मिल जाएगा, इसी तरीके से हम कर पाएंगे, क्योंकि जवहार का समय है, और फिर शादिव्या का भी समय है, तो family function है, मैं उसमें busy रहूँगा, और यह possibility नहीं है, क्योंकि outstation जाना है, तो यह possibility नहीं है कि पूरा setup लेकर जाओ और फिर party function वहाँ पर भी सुनने को मिलेगा, कि आप आये हो, party attend करने, यह ना शादी में आया हो, यह पूरी class लेकर आया हो, मेरे लिए भी थोड़ी दिक्कत रहती है, इसलिए आप से request है कि आप खुद करें, इसलिए इसी वज़े से पीछे मैंने कोशिस तो कि लिएकि नह MCQ में, यह institute में जो MCQ अपलोड किया, यह जरूर करके जाएं, चाहे वो intermediate के हो, final के student हो, जरूर करके जाएं, इसमें से बहुत सारे question आएंगे, इसी के इर्दगिर्द question को तयार किया जाएगा, तो आप जरूर करके जाएं, किसी answer में अगर आपको doubt होता है, जब हो doubt तब, ऐसे बहुत जारा forward हो जाएगा, तो मेरे लिए भी मुश्किल रहेगा, तो doubt होता है, तो आप इस number पे WhatsApp करेंगे, WhatsApp करेंगे, तो बात बन जाएगे, WhatsApp करेंगे, तो आसानी से मैं reply कर सकता हूँ, इस पे, यह है तो official, दोनों ही number official है, 9-3 वाला भी official ही number है, personal में रखता ही नही लेकिन यह forward होकर मेरे पास आ जाता है, कि सर यह doubt है, मैं बोल कर रखूँगा, कि doubt जो भी आएगा, इस तरह से MCQ से related, वो forward करते मुझे, तो यह मेरे पास जब MCQ के doubt forward होंगे, तो मैं reply कर दूँगा, और आप तक वो answer पहुंच जाएगा, कोशिस करूँगा, कि reply हो जाएगा ठीक है, तो आज जितना हो सकता है, उसके बाद, आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है, आप अच्छा करें, बढ़िया से result लेकर आए, चलिए, हम आगे बढ़ें, continue करें, यह वाला हिस्सा क्लियर होगा बटाई, 114 नंबर, 115 में आते हैं, which of the following income received by SSE, exempt under section 10, 10 में कौन स exempt है, agriculture income exempt है, और भी हो सकता है, तो नीचे और हमें पढ़ना चाहिए, जरूरी नहीं है कि सिर्फ agriculture ही होगा, और भी हो सकता है, तो हमें नीचे पढ़ना चाहिए, दूसरा, salary, नहीं यह तो taxable होता है, तीसरा, salary, यह भी taxable होता है, all, नहीं, तो फिर एक ही answer बचा हमारे income for tax purpose, तो B point हमारा सही रहेगा, in case of SSE engaged in business of manufacturing team, बहुत अच्चा question है, इसे important mark करिए, यह नजरों का धोखा है, MCQ जहां भी आपको लगे नजरों का धोखा हो सकता है, वो बड़ा mark करके चलना important, उसके संभावना होगी आने की, यह नजरों का धोखा है, क्यों, क्योंकि यह सि पूछ रहें, agriculture income कितनी है, अगर वो पूछते taxable income कितनी है, तो 100% होता, वो पूछते कि business income कितनी है, तो answer हो जाता D, यह कह रहा है, agriculture income कितनी है, तो answer हो जाएगा C, हो सकता है, यही question exam में आए, और वो agriculture income कितनी है, कि बजाए पूछे business income कितनी है, तो total income business, because यह सिर्फ manufacturing कर रह Remuneration to partner of firm engaged in business of growing and manufacturing tea is मैंने अभी जैसा तुमको बताया था कि अगर firm है और firm कर रहा है growing and manufacturing tea तो यहाँ पर problem यह है कि जो partner है इनको जो यहाँ से salary मिलती है जो कि salary नहीं PGBP होती है आप जानते हैं कि salary और ब्याद जो है वो PGBP माना जाता है partner के लिए यह तो आप जानते है अब चुकी वो जो मैंने पीछे code का judgment दिया था उस judgment के मताबिक यह वाली चीज यह मानी जाएगा सिर्फ यही कर रहा है तो यह माना जाएगा यह लोग कर रहा है और यहाँ जब PGBP आएगा तो PGBP must be segregated segregated partly agriculture और partly non agriculture तो यह याद करके चलिएगा 118 नंबर थोड़ा सा unique है final वालों के लिए तो नहीं बट intermediate के student के लिए थोड़ा सा unique है इस पर ध्यान दिजेगा following activity shall be regarded as agriculture activity agriculture activity कौन सी होती है वैसे तुम जानते हैं कि आपको दिखाया भी था मैंने शायद last class में nursery की income agriculture है farm house की income agriculture है subject to condition अगर आपने land किराया पर दिया और purpose है agriculture तो वो किराया भी agriculture है और main जो direct operation है basic operation है वो तो agriculture income होता ही है यहाँ पर लिखा हुआ है subsequent operation, basic operation, basic and subsequent operation तरह देखिएगा यहाँ लिखा हुआ है basic operation जो cultivation है, harvesting है यह सब जो basic operation है basic operation, दूसरा लिखा हुआ है subsequent operation subsequent मतलब क्या हुआ subsequent मतलब क्या हुआ subsequent मतलब की जैसे basic से मिलता जुलता operation जैसे हमने आलू की खेती की तो आलू की मिट्टी को हटाना यह subsequent operation हो गया जैसे मैंने मिर्च हुगाया तो उसे सुखाना जैसे मैंने goby हुगाई तो उसकी trimming यह subsequent operation हो जाता है तो basic operation तो agriculture होता ही है साथ में subsequent भी होता है operation तो तीसरे नंबर पर देखिए वो लिखा हुए है basic and subsequent operation और basic operation subsequent operation सिर्फ अगर कर रहे है तो agriculture नहीं है खेत आलू कोई और उगाता है आप उनसे खरीद लेते हो और मिट्टी की सफाई करके बेचते हो तो मिट्टी की सफाई करना subsequent operation है लेकिन only subsequent operation is not considered as agriculture income फिर से समझेए आप मिर्च उगाते हो आपसे मैंने मिर्च खरीदी मैंने सुखाया फिर उसे बेचा तो मेरी activity subsequent है लेकिन सि subsequent कर रहा हूँ तो agriculture नहीं है basic के साथ करने पर वो agriculture बनता है इसलिए ये answer सही है और ये answer सही है तो best answer में क्या चुनेंगे आप D क्योंकि B और C दो नुवा रहा है इसमें 120 number which of the following is not taxable under salary salary में taxable क्या नहीं होता एक तो मुझे पता है ये नहीं होता taxable और एक ये नहीं होता taxable तो answer क्या होगा D employer contribution to unrecognized provident fund is exempt from tax थोड़ा साथ धंग से लिखना चाहिए था यहाँ पर exam में हो सकता है कि दूसरा modify करके question आए is not taxable during job एक ये answer भी बहुत ही perfect answer है during job ये taxable नहीं होता इसे exempt कहना ठीक नहीं है क्यों क्योंकि जब retire आप होंगे तो retirement पर यही पैसा जब मिलता है that will be fully taxable आप जानते है unrecognized URPF तो इसे exempt कहना ठीक नहीं है लेकिन अब हमारे पास कोई option नहीं है तो हमें exempt को tick करेंगे लेकिन अगर कल exam में option आ रहा है इस तरीके का is not taxable during job तो ये ज्यादा adequate answer पाना जाएगा एक सोबाइस डोमेस्टिक सर्व एक सोबाइस इंपोर्टेंट माग की जाएगा लोग डोमेस्टिक सर्विंट इंगेजड बाई employer and salary is paid by employer is perquisites agree agree is perquisites but perquisites for only specified employee and that is good answer अगर exam में यही question आएगा by employer के जगा काटता नहीं हूँ मैं रुक जाओ arrow लगा देता हूँ यहाँ पर essay आ सकता है by employee and salary is paid by employer या by employee and reimburse by employer तो ऐसे में जो answer सही होगा वो a सही हो याद रखना बहुत अच्छा चीज़ है आप इसे आप perquisites पे ध्यान दो मैंने perquisites में आपको लिखवाया भी हुआ है कि कुछ perquisites जैसे medical है जैसे car है जैसे servant है जैसे education है जैसे gas electricity water है कुछ perquisites सिर्फ specified employee के लिए taxable होता है non specified के लिए taxable नहीं होता लेकिन अगर यही perquisites non specified के case में reimburse किया जाए that will be taxable बहुत tricky है आप इसको एक बार perquisites पे जाएए और वहाँ पर देखिए आपके लिखा होगा उसको समझिए और उसके बाद मेरे इस point को आप considered कीजेगा exam में important mark कीजेगा तो अगर answer question इस तरह से draft किया जाए तो answer A आजाएगा 123 number which of the following is taxable under the head salary नहीं MP, MLA वगरा तो नहीं आएगा न family pension, IFOS तो यह की answer बचा director को जो commission मिलता है ठीक है वो salary में आएगा director कौन से employee director, अगर वो non-employed director होता अगर वो sleeping director होता इस मामले में कुछ मिल रहा होता फिर other sources who among the following is specified employee specified employee कौन होगा director बिलकुल होगा employee जो salary ले रहा है 15,000, 50,000 से exceed करने पर specified employee हो जाता है तीन specified employee होता है director, employee जिसके पास 20% यह से जादा equity power है और ऐसा employee जिसकी net monetary taxable salary after deduction under section 16 exceed 50,000 तो 15,000 परमंद के इसाब से यह भी सही हो गया बट यह 10% voting power वाला सही नहीं है तो correct answer is D अगर इंपर्सेंट इंको मिल रहा है last का question है दो प्रकार से आ सकता है एक statutory limit 16-2 की entertainment allowance के लिए statutory limit मतलब होता है maximum जो prescribed है law में entertainment के लिए जो prescribed है law में limit वो तो है 5000 लेकिन question वहाँ twist कर रहा है वहाँ पर घुमा रहा है जहां लिखा हुआ non-government employee क्योंकि non-government employee में entertainment allowance deduction में है यह नहीं या यूँ कहें कि maximum limit कितनी होगी उनकी exemption की deduction की जिरो अगर यही question government employee बोल के दे अंसर है 5000 taxable value of perquisites being sweat equity sweat equity में taxable value क्या होता है allot जब उनको उन्होंने option exercise किया उस समय की market value माइनस जितना रुपिया employee दे रहा है इसको allot करवाने की ठीक NAV self occupied house का क्या होगा zero होगा one out of falling house property is not exempt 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 नहीं है कौन से देखो political party की income exempt होती है तो house property की income भी exempt होती है section 13A में local authority की income exempt होती है 10-20 में बचा क्या यह वाला यह exempt नहीं होगा किरायदार को आपने किरायपर दिया और किरायदार व्यापार कर रहा है तो किरायदार क्या करे उससे मतलब नहीं है आपने किरायपर दे रखा है तो आपकी rental income house property में taxable होगी next house property located outside India अगर कोई मकान बाहर located है तो वो किसके लिए taxable होगा OR के लिए OR के लिए taxable होगा 24A 30% of net annual value that is the correct answer यह भी नहीं होगा interest related to pre-construction period is allowed interest जो PCY होता है PCY बोलते है pre-construction period pre-construction year PCY बोलते है PCY का ब्याज एक बटा पांच करके पांच वर्षों में allowed होता है और यह वर्ष शुरू कहां से होता है जहां पर आपने construction complete किया यहां सबसे पहले बच्चा confused होकर इसे टिक करना चाहेगा क्योंकि यहां लिखा है 5 equal installment लेकिन यहां गौर कीजिये तो लिखा है year in which it was incurred जब ब्याज incurred किया था तब से 5 साल नहीं जब construction complete हुआ है तब से 5 साल तो correct answer A नहीं है B तो बिलकुल नहीं है C तो बिलकुल नहीं है तो none of abaptic करना पड़ेगा for the purpose of claiming higher deduction higher deduction under 24B यह 24B में जो deduction है वो तो दो तरह का हो गया अगर self occupied है तो 30,000 या 2,000,000 और अगर self occupied नहीं है तो no limit अगर यहां question कह रहा है higher deduction तो वो किस तरह विशारा कर रहा है self occupied की तरह विशारा कर रहा है लिखा भी हुआ है self occupied property self occupied property में 2 deduction बिल सकते हैं या तो 30,000 या तो 2,000,000 यह maximum limit है यह कहने है इस limit के लिए SSE is required to take loan on or before 99 नहीं on or after 99 is the correct answer ती कह सर sub letting house की income कहा taxable होगी हर कोई जानता है IFOS में taxable होगी तो B टिक करके आगे बढ़ते हैं 24 A नहीं मिलेगा अगर NAV 0 है तो यह answer सही है लेकिन C को ज़रा देखिए लिखा है 0 negative दोनों case में यह ज़्यादा सही होगा which of the following deduction is not allowed in case of deemed to be let out house deemed to be let out में कौन सा deduction नहीं मिलता vacancy का तो नहीं मिलता repair का नहीं मिलता देखिए standard deduction repair के लिए मिलता है but repair का नहीं मिलता standard deduction में repair है collection charges है बहुत सारे charges होते है तो you can't say कि it is for repair only यह भी नहीं है new construction allowance ऐसा कोई allowance हमने सुना भी नहीं है कुछ भी नाम दे रहे हैं यह तो correct answer हो जाएगा हमारा which of the following is not allowed as deduction for computing business income business income में कौन सा deduction नहीं मिलेगा अब देखिएगा 137 number question जरूर exam में आएगा और वहाँ पर वो बहुत सारे points दे सकते हैं PGBP को बहुत अच्छे से पढ़के जाएगा PGBP में बहुत सारे question MCQ बनने के chances है और वो देंगे भी PGBP main core area है तो वो जरूर देंगे आपको ठीक है क्या लिखा हुआ है loss incurred due to चोरी हो गई चोरी हो गई उसके वज़े से loss incurred हो गया तो ये तो deduction allowed होता है ये क्या है anticipated future loss ऐसा तो कुछ नहीं होता not allowed loss cause by white end समझते हैं क्या होता है दीमक दीमक लग जाने के वज़े से ठीक है ये भी allowed होता है और loss हो गया है accidental fire ये भी allowed होता है तो not allowed कौन सा हो अब भी preliminary expenditure पे जरूर question बनेगा मैं PG BP पे कह रहा हूँ जरूर बनेगा और मैं अब कह रहा हूँ preliminary पर जरूर बनेगा question तो दो number तो पक्के करके जाईएगा दो question जरूर बना सकते हैं वो preliminary expenditure क्योंकि वहाँ scope है reason समझाता हूँ preliminary expenditure सिर्फ resident को allowed होता है non-resident को allowed नहीं होता foreign company को allowed नहीं होता और भी points है उसको जरूर देखिएगा यहां क्या है वो देखते हैं हर business में preliminary allowed है what are the expenditure कुन-कुन से खर्चे हो सकते हैं यह वाले खर्चे होते हैं ठीक है यह भी होते हैं यह भी पांसर है डी expenditure incurred by company for the purpose of promoting यह भी जरूर आएगा important क्योंकि family planning promotion के खर्चे में क्या ध्यान रखना होता है वो सिर्फ company को allowed है यहां यह question क्या पूछ रहे हैं वो मैंने अभी नहीं पढ़ा सिर्फ company को allowed है और revenue खर्चे हर पूरा allowed होता है capital खर्चा पांच भाग में allowed होता है यहां पर क्या पूछ रहे हैं capital खर्चा company ने किया है एक बटा पांच अलाओ कर दो ठीक है expenditure on family planning promoting expense 35 AD VIP business specified business इन में से कौन सा है इन में से cold chain वाला है power नहीं है cold chain है is correct answer 35 AD यह question काट दीजेगा क्यों यह काट दीजेगा क्योंकि यह question date के हिसाब से आया है specified business जो है उसमें बाद में पहले शुरुवात में उन्होंने कम रखे थे business को बाद में कुछ business जोडते चले गए तो जब जब वो business जोडते हैं तो वो date डाल देते हैं इस दिन के बाद अगर business किया तो तो इसका correct answer तुम्हें आपको बता कर चलता हूँ यह वाला है लेकिन मत कीजेगा इसे इसे छोड़ दीजेगा यह काम का नहीं है आपके ठीक है वन 43 तक हम पहुँच गए partnership firm remuneration यहां पर एक पचास हैगा न missing है partnership firm में claim deduction in respect of remuneration to the extent अचा लॉस वाह यह question भी important mark करी लो तुम यह भी important mark करी लो क्यों क्यों सर क्योंकि loss के case में partnership firm को कितना allowed होगा remuneration डेड़ लाख रुपे अब यहां पर डेड़ लाख रुपे दिया हुआ है बच्चा तुरंट initiative लेगा डेड़ लाख टिक कर देगा अब यह बताईए अगर actual remuneration में कम पे कर रहा हूँ यह जो तुम डेड़ लाख बोल रहे हो न वो 40 B से बोल रहे हो और 40 B बताता है maximum limit वो यह नहीं कहता है इतना allowed होगा actual में जितना आप दे रहे हो as per deed अगर वो डेड़ से भी कम है फिर इसलिए correct answer होगा B block of assets is required to be increased by amount which is actual cost of assets being covered by यह क्या कह रहा है यह कह रहा है important question है यह यह कह रहा है अगर आप specified business में कोई assets खरीदते हो और उस assets को बाद में block में लेके जाते हो तो block में उसकी actual cost क्या ली जाती है zero ली जाती है और क्या ली जाती है इसी question को examiner और modify करके देगा वो देगा कि अगर within 8 year VIP business के assets normal business में लेकर आए तो क्या होगा answer है WDV इसकी actual cost बनती है वो पूछ सकता है कि VIP business का अगर लेकर आए तो income कौन सी मानी जाएगी WDV PGVP मानी जाएगी section 35 7B 35 AD 7B तो आपका 35 AD important mark करिएगा within 8 year जो restriction है normal business में transfer करने के बारे में उसे अच्छे से पढ़िएगा उस पे question जरूर बनेगा 25,000 का cash payment किया है road transporter को तो क्या करेंगे आप कुछ मत कीजिएगा पूरा allowed है लेकिन question ठीक से पढ़िएगा यहां कह रहा है disallowed कितना answer जिरो question कहता है allowed कितना है तो answer 25,000 अगर वो 25 के जगा 40,000 cash दे दे ता और question पूछता allowed कितना है तो answer जिरो अगर question कह रहा है disallowed कितना है 45,000 रुपे दे दिया तो answer पूरा 40,000 तो यही चार तरह से पूछे जा सकते है section 54 house property का है उसमें कितना पुराना house property होना चाहिए 24 महिने या उससे ज्यादा तो D answer होना चाहिए क्यों 24 महिने या उससे ज्यादा यही है ना slum sale का capital gain always short term होता है नहीं साब slum sale मतलब होता है जब undertaking बिग जाए और undertaking जितना पुराना उससे साब से हम देखते है 36 महिने का time period देखना होता है तो depend on the period of holding of capital asset being undertaking that is the correct answer while computing capital gain on a sale of immovable property full value of consideration shall be actual consideration, actual consideration less cost of transfer, actual consideration और stamp duty value whichever is high देखिए यह इस तरह से नहीं आएगा answer तो वैसे यह सही है बट इस तरह से नहीं आएगा question क्योंकि अब हमारे पास variation आ गया है 5% का variation आपके exam के लिए हैं 10% का variation आ गया और अब जो finance minister साहीबा है उन्होंने इसे और अभी increase करने की बात की है तो आपके exam के लिए 5% बनेगा 105% वाला variation तो उस इसाब से question दिमाग में frame कीजेगा वैसे तो अभी यह सही है बट जरूरी नहीं है whichever is higher क्योंकि difference 5% का होगा तब ही higher होगा तो question वैसे ही बनेगा की if stamp duty value exceeds 105% of actual sale consideration then stamp duty value will be taken as full value of consideration cost of acquisition of capital asset being an immual property acquired through gift under अधिको यह बहुत अच्छा question है important यह 49.1 और 49.4 यह दो question है मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ आपको याद होगा आप लोगों को पढ़ाया है अगर मैंने तो कि रोने के लिए 4 कंदे चाहिए और बंदा खुश तो अकेले भी रह लेता है अगर आपको गिफ्ट मिला और आप पिट गए तो आपकी शकल कैसी होगी ऐसी तो आपके लिए actual cost इस section से आएगा दुखी है आप चार लोगों की जुरुत है चार दोस्त तो चाहिए दुख माटने के लिए और अगर आपको गिफ्ट मिला और आप स्माइल कर रहे हैं इसका मतलब relative से गिफ्ट लिया होगा या शादी पे गिफ्ट लिया होगा है ना तो आप स्माइल कर रहे हैं तो आपकी actual cost यहां से count होती है अगर आप smile कर रहे हैं तो cost to the previous owner period of holding भी previous owner से लेते हैं और अगर आपकी पिटाई हो गई है मतलब जिसने भी gift लिया उसकी पिटाई हो गई है तो जितने रुपे से पिटाई हुई है अब यहाँ पर immovable property की चर्चा है तो पिटाई SDV से होती है तो SDV will be taken as actual cost in the hand of receiver recipient of gift while computing capital gain on future state 150 question को modify करना पड़ेगा क्योंकि यह अब exempt नहीं रहा यह पुराना draw किया हुआ हुआ इसलिए आ रहा है ऐसा आएगा is taxable at the rate 10% in excess of एक लाख under section 112a तो यह important रखेगा इसको अब आप 151 onwards करने की कोशिस कीजिए सारा ही कर डालिए और कोई भी अगर doubt आता है तो आपको बता दिया है मैंने क्या आप मुनसे पूच सकते हूँ पूचने कर तरीका बता दिया है patience रखिएगा exam से पहले आपके अंदर confidence होना चाहिए वो कैसे आएगा कोई दवाई confidence की confidence की दवाई है पढ़ाई यही सच है मैं या और भी teacher सब आपके लिए अच्छी कामना करते हैं और आपको motivate भी करते हैं लेकिन सच क्या है हमारा motivation artificial है मैं और मेरे जैसे चितने teacher हैं सभी आपको motivate करते हैं वो एक artificial temporary motivation है समझे हमने आपको सिर्फ एक गाड़ी खराब होती है तो धक्का दे के start करते हैं वो सिर्फ हमने धक्का दिया start तो आप नहीं होना है और आप motivate रहें आपका confidence अच्छा हो उसके लिए सिर्फ एक ही दवाई है पढ़ाई सिर्फ पढ़ाई आप जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतना confidence बिल्ड होगा knowledge के अलावा confidence का कोई दूसरा तरीका नहीं है कोई substitute नहीं है knowledge ही एक मात्र उपाई है आप confidence में तभी आ सकते हैं तो exam से पहले चुकिए MCQ का मामला है और MCQ में जरूरी है confidence उसका reason यह है कि वहाँ पर time टिक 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 चलती रहेंगे दिमाग में जब आप कोई subjective बड़ा question उठाते हो descriptive question उठाते हो numerical उठाते हो आपको पता होता है कि हमें 10-15 minute में यह करना है question तो आपके पास समय होता है उसमें फिर आप अपना pace तयार करते हो कि starting हम आराम से करते हैं फिर तेज फिर आराम से लेकिन MCQ में दिक्कत है तो MCQ में confidence रखेगा उसके साथ दुबारा भी आना मुश्किल रहेगा भी आपका एक्जाम तर तक हो चुका होगा क्योंकि लगातार दो शादी है एक के बाद एक रिष्टेदार में हो रिष्टेदार भी करीबी रिष्टेदार है सी में involvement मेरी हो जाएगी पिर भी आप जितना आपने किया सही चल रहा है आप बस इसी तरीके से पढ़ते रहें बहुत अच्छा एक्जाम रहेगा आप क्या करेंगे एक्जाम में जब आप कॉस्चन पढ़ना शुरू करोगे MCQ में जो आपको पढ़ना है तेजी से नहीं पढ़ियेगा आप से ही पढ़ेंगे जो आपको लगे कि आप सॉल्व कर सकते हैं उसको करेंगे पहले ये तो आप भी जानते हो और जहां थोड़ा मुश्किल है वहाँ पर तुक्का नहीं चलाएंगे उसे रोक लेंगे तो पूरा एक बार कंप्लीट करेंगे हो सकता है कि उसमें दस से पंदरा कॉस्चन आपने रोक लिया कि ये थोड़ा सा मुझे देखना पढ़ेगा फिर सेकंड राउन में उसे आप देखेंगे उसमें भी हो सकता है कुछ फिर छूट जाए कोई बात नहीं थर्ड राउन में देखेंगे इस तरीके से आप एक कॉस्चन जब दो या तीन बार जो मुश्किल कॉस्चन है वो तीन बार अगर आप पढ़ेंगे तो हो सकता है आपका दिमाग खुले और आप सही आंसर कर सके और माता पिदा का आशिरवाद बड़ों का आशिरवाद तो लेके जाना जी है हम सभी टीचर तुम लोगों के साथ है तुम लोगों का आशिरवाद तुम्हारे साथ है ऑच्छा करना सब कोई इस बार जितने बच्चों ने रिस्क उठाया है बहुत सारे बच्चों ने का ठीक हम इस बार ड्रॉप कर रहे हैं अगली बार देखते हैं तो अगली बार तो देखेंगे कोई बात नहीं है ठीक है जो भी डिसीजन लिया है दुखी होने की जुरुत नहीं है लेकिन जितनों ने भी ये बीड़ा उठाया है वो बहुत अच्छे से करके जाएं और माइंड में अपने दमाग को कन्फ्यूज ना करें कि आप आपने होम बेज़ चुना है सेंटर बेज चुना है उस बंदे ने सेंटर बेज चुना है मैंने होम चुना है अब क्या होगा मेरा कुछ नहीं सब बढ़िया रहेगा आप अच्छा सोचेंगे अच्छा ही रहेगा तैयारी अच्छी करें सब कुछ अगर आपने होम बेस चुना है तो एक बार ये अपने कंप्यूटर का सारा कुछ देख लें कंप्यूटर के बैक अप, पावर बैक अप वगरा देख लें तो वो सब ठीक होना चाहिए है ना, तो सारी विवस्था होनी चाहिए लैप टॉप है तो लैप टॉप का पावर तो होता ही है बैक अप में, वो भी ठीक होना चाहिए सब विवस्था अच्छी होनी चाहिए बड़ों का आशिरवाद लें और एक्जाम क्रैक करें रिजल्ट शेयर करें मुझे भी अच्छा लगेगा कि मैं कुछ तो आपके काम आ सका ठीक है बेटा तो पढ़ाई करते रहें और स्वस्त रहना बहुत जरूरी है स्वस्त रहें पढ़ाई करते रहें